Pepsi के पास क्यों थी दुनिया की छठी सबसे बड़ी आर्मी और फ़ैशन इंडस्ट्री का वो काला सच जिसे जानकर आपकी रूह काँप जाएगी। और वीडियो के अंत में बताएँगे भारत के पहले जिहादी के बारे में जिसने आज़ादी के लिए अपनी जान न्यौछावर कर दी।
Factified. Facts on your face.
Fact number नौ, क्या किसी कोल्ड ड्रिंक कंपनी की भी अपनी आर्मी हो सकती है? जी हाँ दोस्तों 1989 में दुनिया की सबसे बड़ी कोल्ड ड्रिंक कंपनीज़ में से एक Pepsi के पास दुनिया की छठी सबसे बड़ी आर्मी थी। इसके पास सात पनडुब्बियाँ, एक युद्धपोत और एक क्रूजर और एक विध्वंसक जहाज़ हुआ करता था। असल में सन 1959 में अमेरिका और रूस के बीच एक इवेंट के दौरान सोवियत नेता निकिता खुर्शचेव को Pepsi इतनी पसंद आई कि उन्होंने तुरंत सोवियत संघ में इसे बेचने की परमिशन दे दी। रूस में यह Pepsi इतनी बिकने लगी कि रूस के ऊपर ही तीन बिलियन डॉलर का कर्जा हो गया और रूस ने इस कर्ज से बाहर निकलने के लिए 1989 में कोल्ड वॉर के कई हथियार Pepsi को दे दिए और ये हथियार इतने ज़्यादा थे कि Pepsi के पास दुनिया की छठी सबसे बड़ी आर्मी हो गई थी। फैक्ट नंबर आठ, दुनिया में एक ऐसी जगह भी है जहाँ पिछले पांच दशमलव पांच मिलियन सालों से सूरज की रोशनी तक नहीं पहुँच पाई है और ये जगह मौजूद है रोमानिया के साउथ ईस्ट में। इसे मोविल केव्स कहा जाता है। इस जगह का पता साल 1986 में चला। असल में यहाँ पर गुफाओं का एक ग्रुप है जिसमें सल्फ्यूरिक एसिड से भरी हुई एक पूरी झील है। आपको बता दें कि इस जगह की हवा बहुत ही ज़्यादा जहरीली है, जितनी कार्बन डाइऑक्साइड नॉर्मल धरती पर पाई जाती है। इस गुफा में उससे 100 गुना ज़्यादा CO2 मौजूद है, लेकिन फिर भी इस खतरनाक वातावरण में 33 तरह के कीड़े मकोड़ों की नस्लें पाई जा चुकी है। फैक्ट नंबर सात, जब भी दुनिया के सबसे खूंखार इंसान की बात आएगी तब ईदी आमीन का नाम ज़रूर लिया जाएगा। ये इंसान युगांडा का राष्ट्रपति था। इसने अपनी पूरी लाइफ बहुत सारे ब्रूटल मर्डर किए। इसे भारतीयों से सख्त नफरत थी। साल 1972 में इसने एक सपना आने का बहाना मारा और युगांडा से सारे एशिया के लोगों को खदेड़ दिया। आमीन न सिर्फ़ अपने दुश्मनों को मारता था बल्कि उनके लीवर, किडनी, होठ और प्राइवेट पार्ट्स तक निकाल देता था। यही नहीं, कई रिपोर्ट्स में बताया जाता है कि वो इंसानों का मांस खाता था और अपनी पूरी लाइफ में उसने 10 लाख से भी ज़्यादा लोगों को मरवा दिया था। फैक्ट नंबर छह, सड़क के किनारे लगे पेड़ों पर आपने इस तरह से लाल और सफ़ेद रंग की पुताई ज़रूर देखी होगी, लेकिन सरकार इन दो रंगों में पेड़ों को रंगवाती है और इसके पीछे की साइंस क्या है? वैसे सरकार इन पेड़ों को इन रंगों को इस रंग में इसलिए रंगवा रही है ताकि सड़क के किनारे इन पेड़ों को अंधेरे में भी देखा जा सके और लोगों को भी ये एहसास रहे कि ये सरकारी पेड़ है जिसे काटने पर जेल भी हो सकती है। और इसके पीछे की साइंस ये है कि इस तरह के पेंट से उन्हें दीमक और कीड़ों से बचाया जा सकता है और पेड़ों को रंगने का ये तरीका आज से नहीं बल्कि सैकड़ों सालों से चला आ रहा है, यानी कि बिना साइंस को जाने ही लोग साइंस को फॉलो करते आ रहे थे। फैक्ट नंबर पांच, हमारे देश में कई अनोखे देशभक्त हुए हैं और इन्हीं शूरवीरों में से एक थे शेर अली अफरीदी, जिन्हें आज इतिहास में भुला दिया गया है। असल में शेर अली को अपने भाई की हत्या के आरोप में मौत की सजा सुनाई गई थी और उन्हें काला पानी की सजा के तौर पर अंडमान भेजा गया था।
लेकिन इस समय भारत के चौथे वायसराय लॉर्ड मेयो ने भी अंडमान घूमने की योजना बनाई। मेयो ने पूरा आइलैंड घूमा और शाम के वक्त वो सूरज ढलने के सीन को एंजॉय कर रहे थे कि तभी झाड़ियों में बैठे अफरीदी ने चाकू से उन पर हमला कर दिया। अफरीदी ने ये वार इतने खतरनाक तरीके से किए थे कि मेयो बच नहीं पाए। उन्होंने दम तोड़ दिया। बाद में अफरीदी को फांसी पर चढ़ा दिया गया। फैक्ट नंबर चार, क्या आपको इंडिया की इस झील के बारे में पता है, जो नर कंकालों से भरी पड़ी है? हिमालय की पहाड़ियों के बीच मौजूद रूपकुंड झील इंडिया की सबसे रहस्यमय झीलों में से एक है। साल 1942 में यहाँ पर सैकड़ों नर कंकाल मिले थे। ये कंकाल यहाँ कैसे आए, इसके बारे में कई बातें कही जाती है। कोई इसे देवी का प्रकोप बताता है, जो बाहर से आने वाले लोगों को मार देती थी। तो कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है कि ये जापानी सोल्जर्स हैं, जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान ठंड से मर गए होंगे। लेकिन 2014 में एक हैरत अंगेज खुलासा हुआ कि ये कंकाल बारहवीं से चौदहवीं शताब्दी के हैं और ये किसी एक जगह के लोग नहीं थे। आज भी ये जगह एक मिस्ट्री है जिसे कोई पूरी तरह से सुलझा नहीं पाया है। फैक्ट नंबर तीन, जब भी कोई चीज़ बहुत बड़ी होती है तो हम कहते हैं कि ये तो जंबो साइज़ है, लेकिन आखिर ये जंबो शब्द आया कहाँ से? जंबो शब्द नाइनटीन्थ सेंचुरी के अफ्रीका के एक बहुत बड़े हाथी के नाम से निकला है, जिसका नाम जंबो द एलिफेंट और जंबो द सर्कस एलिफेंट था। इस हाथी की ऊंचाई करीब चार मीटर यानी लगभग तेरह फीट थी। यह हाथी बाद में फ्रांस लाया गया और फिर ब्रिटेन ले जाया गया। यहीं पर इसे पीटी बार्नम को बेच दिया गया, जिन्होंने इसी हाथी के नाम पर जंबो शब्द का यूज़ करना शुरू कर दिया। और इस तरह से जब भी हम जंबो शब्द बोलते हैं तो उसी जंबो हाथी को हम याद करते हैं। फैक्ट नंबर दो, दोस्तों, फ़ैशन इंडस्ट्री की जगमगाती दुनिया के पीछे एक बेहद कड़वी सच्चाई भी है, जो इसकी चकाचौंध में दिखाई नहीं देती। असल में स्क्रीन पर बेहद सुंदर दिखते ये मॉडल्स कई स्ट्रगल्स के साथ पूरी लाइफ बिता देते हैं। असल में फ़ैशन इंडस्ट्री में एक खास तरह की बॉडी टाइप ही पॉपुलर है और इस टाइप को मेंटेन रखने के लिए बहुत सारे पैतरे अपनाने पड़ते हैं। छोटी सी उम्र में ही मॉडलिंग के लिए घर से बाहर निकली लड़कियों को कई बार ठगी का शिकार होना पड़ता है और बिचौलियों की वजह से वो कर्जदार हो जाती हैं। यही नहीं, रातों रात कामयाबी पाने की चाहत रखने वाली कई लड़कियों को सेक्सुअल असॉल्ट से लेकर ड्रग्स की लत जैसी चीजों भी झेलनी पड़ती है। इस तरह जो ग्लैमर हमें दिखता है, उसके पीछे कई लड़कियों का शोषण भी छुपा हुआ होता है। फैक्ट नंबर एक, हमारे देश में पिछले कुछ सालों में अम्यूजमेंट पार्क्स नए हॉलीवुड डेस्टिनेशन बन गए हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि दुनिया में ऐसे अम्यूजमेंट पार्क्स का चलन कहां से शुरू हुआ? तो आपको बता दें कि अम्यूजमेंट पार्क का इतिहास 500 सालों से भी ज़्यादा पुराना है। यूरोप में डेनमार्क का बेकन अम्यूजमेंट पार्क दुनिया का सबसे पुराना और अभी तक चलने वाला अम्यूजमेंट पार्क है। यह पार्क डेनमार्क में कोपनहेगन शहर में मौजूद है। इसकी शुरुआत पंद्रह में हुई थी। ये पार्क आज भी चल रहा है और आज भी इस पार्क में 1932 में बना एक लकड़ी का रोलर कोस्टर मौजूद है, जो टूरिस्ट अट्रैक्शन का केंद्र भी है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। हम आशा करते हैं आज के सभी फैक्ट आपको पसंद आए होंगे। आपको कौन सा फैक्ट सबसे इंटरेस्टिंग लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताएँ। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और ऐसे ही मज़ेदार और यूनिक फैक्ट से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि हम आप तक जल्द से जल्द पहुँच सकें। शुक्रिया।